Hello everyone, इस वीडियो में देखेंगे, रिजनिंग का important question, सभी question important और selected question लिए गया है, तो चलिए देखते हैं, first question क्या दिया गया है, वाला question है, दिये गए सब्दों को सर्थक करम में बिवस्थित कीजिए, मतलब छोटा से बड़ा, देखें यहां से, सबसे पहले कौन सा आजागा इसमें सिसू आएगा तो option यहाँ पे एक है तो इसको पहले एक लिखेंगे एक है तो एक लिखना है एक है तो यहाँ से एक लिख लिए उसके बाद क्या सिसू के बाद कौन सा हो जागा बालक होगा तो बालक देखे किस में है, तीन है, तो इस जगा तीन लिखेंगे उसके बाद देखेंगे, बालक के बाद कौन सा होगा, किस ओर होगा, किस ओर यहाँ पे दो है, तो इस जगा दो लिखेंगे उसके बाद किस और के बाद का उनसा हो जागा वेस्ट को होगा तो यहां पे 5 लिखेंगे उसके बाद विर्द होगा विर्द तो यहां पे 4 है तो 4 लिखेंगे अब ऐसा option चेक करना है किस option में? option नमर B में है option नमर P सही answer है next question देखते हैं अगला question क्या दिया गया है L M N O P R 6 मित्र है M बड़ा L और N से है P बड़ा है M से लेकिन O से छोटा है R छोटा है N से L के बल दो लोगों से बड़ा है उनमें से चोथा सबसे छोटा वेक्ति कौन सा होगा? तो देखें उपर नीचे करके लिखना है इसको छोटा बड़ा सिंबोल करके नहीं लिखना है तो सबसे पहले यहां पर देखें M बड़ा है L और N से L और N से तो L और N दोनों को एक ही जगा रखना है तो L और N को एक ही जगा रखना है उसके बाद कौन सा हो जाएगा M बड़ा है तो इससे M बड़ा है तो यहाँ पर M लिखेंगे उसके बाद बोल रहा है P बड़ा है M से P बड़ा M से लेकिन केवल O से छोटा है तो O कौन सा हो जाएगा उपर हो जाएगा P के उपर R छोटा है N और L से केवल दो लोगों से L बड़ा है तो R छोटा N से तो नीचे यहां हो जाएगा R N के नीचे लेकिन बोल रहा है L केवल दो लोगों से बड़ा है तो कौन किसे किसे बड़ा हो जाएगा R और N से तो इससे बड़ा हो जाएगा L आप बोल रहा है सबसे चौथा चोटा विक्ती ये पहला चोटा ये दूसरा चोटा और ये एल तीसरा चोटा और एम क्या हो जागा चौथा चोटा तो ये इंसर आजागा option number B option number B से इंसर नेक्स्ट कोशन देखते हैं अगला कोशन क्या दिया गया है निमलिकित स्रिंखला में प्रश्ण वाचक चीन के अस्थान पर कौन सा आएगा त्यान से देखना है 620 48 68 166 कोशन मार्क दिया है कैसे बनाना है यहाँ पर अंतर देखेंगे यह दोनों का अंतर कितने का है 14 का अंतर तो यहाँ पर लिखेंगे तो यहाँ से इसका वी अंतर देखेंगे कितने का अंतर 6 का, यहां 8 का और यहां 10 का, तो देखे 6, 8, 10 हो रहा है, यहां कितना आना चाहिए, यह 12 अंतर आना चाहिए, तो 38 में 12 जोड़ लेंगे, कितना आ जागा, 50, अब क्या करेंगे, 106 में 50 जोड़ लेंगे, 106 में 50 जोड़ लेंगे, कितना आ जागा, 156, 156 देख ऌना है दो तरीका से बना सकते हैं दो दो अक्षर यहां पर ले सकते हैं शैर पंचे 20 दस पच्यास तो 25 5125 कि एकशब पंचे ऑना चाहिए 26 के जंगे कितना आना चाहिए है फैस यह इंसर रहा जागा 26 इंस्र गलत है धेखिये इसका दूसरा तरीका क्या है चार गुना 5 करेंगे इसका अधा करेंगे तो 10 होगा फिर 10 गुना 5 करेंगे फिर इसका अधा करेंगे तो 25 आजाएगा 25 के जगा आना चाहिए 26 के जगा 25 आना चाहिए और इसका multiply कर लेंगे तो 125 आजाएगा इंसर गलत संख्या कौन हो जागा? 26 हो जागा ये सबी नम्मर को बाहर वाले नम्मर को जोड़ लेंगे, और ये 36 में घटा लेंगे, 7, 14, 12 को जोड़ लेंगे, कितना आजागा? 33, तो ये 36 में 33 घटा लेंगे, कितना आजागा? 3, तो यहाँ वाला 3 दिया गया है, आगे भी वही करेंगे 16, 25 और 11 को जोड़ लेंगे, तो क चौवन में चौवन में 36 घटा लेंगे कितना एंसर आजागा 18 अठारा देखें ओप्षन नम्मर डी में ओप्षन नम्मर डी सही एंसर है नेक्स्ट कोसन देखते हैं अगला कोसन क्या दिया गया है दी गई समरुपता के अधार पर दिये गई विकल्प में से नहीं दिया गय अप्षन चेक करेंगे यहां यह नहीं हो रहा है इसमें भी देखें आठ आठ किसी का क्यूब है इसक्वार है नहीं है यह चौशट यहां भी नहीं हो यहां भी नहीं इसमें है तो देखें यह क्या है नो का स्क्वार है और यह क्या है नो का क्यूब है तो यही एंसर आजा यहां भी option में भाग वाला है वहां पे हमारें ओप्सन ये चक्क करेंके यहां है आँ पर और संद लगेगा-वाक्षोब कर लेंगे 27 यहां क्या दिया गया multiply का तो multiply 3 उसके बाद पलस है पलस 19 उसके बाद मैनस कितना है 10 अब देखे क्या होता है multiply हो जागा उसके बाद जोड़ोगा उसके बाद घटा हो जागा 27 कितना जागा यह 27 होगा 81 और यहां 19 19 और मैनस 10 मैनस 10 तो 81 पलस 19 मैनस 10 कर लेंगे तो इंसर आजागा कितना कि यहां पर 19 है तो जोड़ने के बाद आपका जागा जोड़के घटा लेंगे तो इंसर आ 90 यहां पर देखिया आ रहा है तो यही ऑप्षन नमर डी से इंसर है नेक्स्ट कोशन देखते हैं अगला कोशन क्या दिया गया है ईका पूत्र ए देखिए यह ध्यान से समझना है और आसानी से आप लोग बना सकते हैं यह को कैसे बना सकते देखिए इस जगए लिखेंगे और यह A, पुत्र है तो क्या हो जाएगा, पलस हो जाएगा, B का पुत्र D है, यहाँ से कुछ नहीं है, यह अभी नहीं चल ला है पता है, तो आगे बढ़ जाएगे, A का F के साथ भीवा हुआ है, तो यह मैनस हो जाएगा, B की पुत्री F है, यह B की पुत्री है, यहाँ पे, B की पुत्री, तो यहाँ लिखेंगे, B उपर हो जाएगा, यह पुत्री है, तो यह यहाँ पे हो जाएगा, उसके बाद बोला, D का A के साथ क्या संबन्द है, अब देखिए, यह वाला पता नहीं चल ला है, लेकिन यहाँ वाप उपर एक छोड़े है लाइन को तो बी का पुत्र d है यहाँ पर डी है यह तो यह दोनोगों सा हो जब्शा और यह बणोगा और यह पुत्र है प्भाई बनोगा अब पुछा है डी का एसे क्या समद्ध यह A और D का संब्द क्या है मतलब A का A जो है कौन लगेगा डी तो कौन लगेगा साला लगेगा option नमर B सही answer हो जाएगा next question देखते हैं अगला question क्या दिया गया है निमलिखित में से कौन सा आरेक पुस्तक उपन्यास और सब्द कोस के भी सही संबंद परदर्शित करता है जब भी वेंड डियाग्राम का question आएगा तब सब्दों पर विचार करना है पुस्तक उपन्यास और सब्द कोस तो पुस्तक क्या हो जागा? पुस्तक के अंदर ही उपन्यास भी होगा और ये सब्द कोस हो जाएगा तो ऐसा option चेक कीजिए किस option में? option number A में है option number A से ही answer है next question देखते हैं यदि जन्वरी 2014 को बुद्दवार था तो एक जन्वरी 2015 को कौन सा दिन था? तो देखें जब भी यहां पे होगा तो ये पहले देखेंगे क्या 4 से ये पूरा-पूरा 14 भाग लग रहा है? नहीं लग रहा है यहां भी देखेंगे नहीं लग रहा है अगर भाग लाई जागता तो क्या होता लीप येर होता लीप येर में कितना दिन होता है 365 दिन होता है 366 दिन होता है लीप येर में लीप येर नहीं है तब कितना दिन होगा साल में 365 दिन तो 365 दिन होगा, 2014 से 2015 एक जनबरी से एक जनबरी, 365 दिन होगा, इसको क्या करेंगे, 7 से भाग दे देंगे, तो ये कितना आ जागा, 7 पचे 35, कितना बचा, 1, फिर 7 दूना, 14, हासिल कितना बचा, 1, तो यही एक सेस से मतलब है, बुद्वार था, बुद्वार में एक दिन जो मिलते अगले वीडियो में, तब तक के लिए जाएंगे